गुजरात के दक्षिन शेत्र में रहने वाले आदिवासी समाज अपनी कला के लिए दुनिया भर में मशूर है इनकी कला इनका रहन सहन अन्य समाजों के मुकाबले काफी अलग है गुजरात के दक्षिन शेत्र में सूरत, नवसारी, वलसाड और तापी जले में अधिक तर आदिवासी समाज बसता है इनकी घरों की रहनक भी वो वारली पेंटिंग से बढ़ाते हैं तापी में ही रहने वाले सक्षक तुलसी पटेल ने कोरोना महामारी के मद्दे नजर कला का एक अद्बुत नजारा पेश किया है उन्होंने वाली पेंटिंग से अपने घर का हुल्या ही बदल दिया कोरणा माहमारी में कोरणा वॉडियर्स का क्या रोल रहा कैसे लॉकडाउन में मजदूर अपने घर लोटने को मजबूर हुए हर चीज एक चित्र में बड़ी बखुबी समाती हुई दिखाए पड़ती है आप जोई शकोचू गरामीन औने शहरी बिस्तार माँ लोकोने लोकडाउन दर्मियान पड़ेली मुस्केलियो आने ए समयधर्मियान यहाenne करेली प्रवरुतियो रजू थाईजिन बीजी हरोण मा आप जोई शको छो शहरी विस्तार मा थी पोता ना वत्तन मा जैरेला कारी गरो पग पाड़ा जैरे याता ते समय दर्मियान एमने जे मुस्केलियों पड़ी हती ए मुस्केलियों रजुवात में चित्र द्वारा रजु करी जी चित्र ना एक भाग मां कोरोना वोरियर्स ने दर्शावानों प्रयास करियों चे डॉक्टर, नर्स, पत्रगार, शिक्षक, विद्यूत कर्मी, सफाई कर्मी, आर्मी, पोलीज, अगनी शामक सिक्षक की कलाकारी से आकर्शित होकर, कहीं लोग इनके चित्र का दीदार करने भी पहुंचे थे उन्होंने भी सिक्षक की कलाकी खूप सराना की कोरोना वेश्विक महामारी बनी गयल छे, तो आव वेश्विक महामारी दर्मियां लोकोने जे दूख मुस्केली नो अनुबव थे तेनु आ वालली पेंटिंग द्वारा खुबत सुन्दार रिते चित्रांगन करवामा आवियो छे तो आ वालली पेंटिंग आदिवासी तरीके गर्व अनननी लागणी अनुबव छो आदिवासी समाज हमारी संस्कृती में काफी भात्व रखता है ये समाज प्राकृती के साथ अपने हाथ मिला कर चलता है और कोरोणा महामारी की देशत तो वैसे ही इंसानियत पर एक खत्रे की तरह मंडरा रहा है तापी से संजे सिंग राठोड की रिपोर्ट गुजरात तक